नमस्कार, मैं ravish kumar, नहीं भाई मैं हूं सुनील चौधरी, आपका digital coach, right. Ravish Kumar ji को मैं ज़्यादा नहीं जानता हूं, बहुत ही कम मैंने इनके बारे में सुना है, बहुत ही कम मैंने इनको देखा है और बहुत ही कम मैंने इनके वीडियोस को देखा है। तो आप समझ सकते हैं कि जो भी कुछ मैं बोलने वाला हूं वो बहुत कम जानकारी के ऊपर आधारित है। बट इनके बारे में बहुत कम जानकारी मुझे क्यों हुई, क्योंकि इनका एक ना फिक्स्ड एजेंडा है कि मैं ये बोलूँगा, और उस फिक्स्ड एजेंडे को आप समझ सकते हैं इनके चैनल पर बनाई गई वीडियोस से। जब ये चैनल में हुआ करते थे एन डी टी वी में, तब भी इनकी जो कहानी थी वो थी कुछ अलग, और आज भी ये इंसान अच्छे हैं बुरे हैं ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ठीक है, अच्छे भी होंगे, ज़रूर होंगे, इतने इतने साल इन्होंने पत्रकारिता की है तो अच्छे ही होंगे। बट इनकी अगर वीडियोज़ अगर आप देखें तो मुझे जो फीलिंग आई वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और ये मैं मैं ये मान के चलता हूँ कि पूरी दुनिया हमारा घर है, मैं ये मान के चलता हूँ कि पूरी दुनिया को एक भगवान चलाता है, पूरी दुनिया एक यूनिवर्स की पार्ट है और पूरा यूनिवर्स हमारा है, हम सब एक हैं। मैं ये मान के चलता हूँ मैं ये मान के चलता हूँ कि अच्छा व्यक्ति अच्छा है और बुरा व्यक्ति बुरा है, गलत को सज़ा मिलनी चाहिए, अच्छे की तारीफ़ होनी चाहिए। तो ये मैं अपनी जो क्लियर कर दूँ बातें। बट मैं भारत देश में रहता हूँ और भारत देश में ravish kumar जी रहते हैं। भारत देश में जो जनसंख्या है अधिकतर एक करोड़ दस लाख वो हिंदुओं की है, तीस लाख मुसलमान हैं, कुछ क्रिश्चियन हैं, कुछ सिख हैं, जैन हैं, बहुत सारे लोग हैं। बट जो ravish kumar जी का जो चैनल है वो ये भारतीय जनता पार्टी के विरोधी हैं, ये तो हमें पता है, भारतीय जनता पार्टी के विरोधी हैं ये। और इसके साथ साथ इनकी वीडियो से ये लगता है कि ये हिंदू विरोधी भी हैं। इनका नाम ravish kumar है, ये लगते हिंदू हैं, सुनने सुनने में हिंदू लगते हैं, बट इनका जो एजेंडा है वो कुछ अलग ही लेवल का है। ऐसा लगता है कि ये विदेशी फंडेड है, ऐसा लगता है, पक्का तो नहीं पता। तो ram mandir बन रहा है, ram mandir की खबरें अखबारों में छप रही हैं, इनके पेट में दर्द हो रहा है। भाई वाह, भाई ram mandir हिंदुओं के हिसाब से अगर देखा जाए या भारत देश के हिसाब से देखा जाए, श्री राम मतलब हमारे देश की सबसे बड़ी जो सम्मान का बिंदु है, जय श्री राम हमारे देश का। अगर मैं डिजिटल कोच हूँ तो क्या मैं भूल जाऊँ मैं हिंदू हूँ? क्या मैं भूल जाऊँ भारत देश का हूँ? क्या मैं भूल जाऊँ कि मैं हिंदू नहीं हूँ, मैं श्री राम के उसमें नहीं हूँ, कि मेरे घर में रामायण नहीं है, मैं भूल जाऊँ? नहीं भूल सकता ना, ये ये मेरे जीवन का हिस्सा है, राइट। बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं दूसरों के बारे में बुरा बुरा भला बोलूँ, मैं किसी के बारे में बुरा भला नहीं बोलता हूँ, राइट। बट ravish kumar जी को पेट में दर्द हो रहा है कि मंदिर बन रहा है, मंदिर की बातें छप रही हैं, और इनकी सारी वीडियोज ऐसी होती हैं जैसे नहीं रहे उस्ताद राशिद खान।
तो राशिद खान जी की तारीफ़ कर रहे हैं या उनकी याद में कर रहे हैं, कोई बुराई नहीं है। पर श्री राम का लगा जयघोष, फिर एक एक करते गए गुंबद। ये देखो, मतलब जो ऐतिहासिक काम है जिसको पूरा देश मना रहा है, खुशी मना रहा है, ये उसका विरोध कर रहे हैं। हद है यार। मंदिर के उद्घाटन में कांग्रेस नहीं जाएगी, उसका ये पक्ष रख रहे हैं, कांग्रेस की तारीफ कर रहे हैं। नहीं, कांग्रेस ही लगते हैं मुझे ये, या फिर शुद्ध खिलाफ है, भाजपा के खिलाफ हो, कहीं ऐसा ना हो जाए गलती से तुम हिंदुओं के खिलाफ हो जाओ, ठीक है। हत्यारों का साथ देती सरकार, वो बीजेपी के खिलाफ है। फिर बत्तीस करोड़ करोड़ पर्यटक यूपी में मंदिर के खिलाफ हैं। कुल मिलाकर इनकी सारी वीडियोज़ अगर आप देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हैं और मंदिर के खिलाफ हैं, हिंदुओं के खिलाफ हैं। तो ये अपने आप को कहते हैं कि मैं बहुत ही ईमानदार पत्रकार हूँ और गोदी मीडिया बेईमान पत्रकार है। तो ये जब खुद ही इतना ज़्यादा न्यूट्रल गियर में नहीं रह पा रहे हैं, ये हमेशा खिलाफत कर रहे हैं, इन्हें कोई बीजेपी में अच्छाई नज़र नहीं आती, इन्हें हिंदुओं में कोई अच्छाई नज़र नहीं आती, श्री राम में कोई अच्छाई नज़र नहीं आती, तो ये कैसे किस बात का दावा करते हैं कि ये एक सही पत्रकार हैं? ऐसे ये हवाबाजी चल रही है बस। तो ये इनका काम है ravish kumar जी का, भारतीय जनता पार्टी की बुराई करना, राइट। और मैंने ये वीडियो क्यों बनाई? मैंने ये वीडियो बनाई आप तक बातें पहुंचाने के लिए, अपने विचारों को साझा करने के लिए और अपने चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर व्यूज़ बढ़ाने के लिए, राइट। तो इनको भी चाहिए, मुझे भी चाहिए। तो चैनल को सब्सक्राइब करो भाई, बेल बटन को दबाओ, राइट, जिससे मेरी अगली वीडियो आपको मिले, राइट। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।